देश में अंतिम चरण का मतदान है और आज प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की पुण्यतिथि भी है। नेहरूवियन फिलॉसफी को मानने वाले shashi tharoor हमारे साथ हैं। सर, अंतिम चरण का चुनाव है, आज जवाहरलाल नेहरू जी की पुण्यतिथि भी है, उनका जिक्र बड़ी बार हो जाता है, भारतीय जनता पार्टी के लोग भी कर देते हैं, प्रधानमंत्री बड़ा जिक्र करते हैं जवाहरलाल नेहरू का, हालांकि वो गलत कारणों से जो है उनको जो है याद करते हैं। तो आज के दिन क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ, प्रधानमंत्री के मुंह से बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आते हैं हर इंसान के। मैं प्रधानमंत्री से आग्रह करूंगा कि वो ज़रा पॉजिटिवली भी देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इस देश में जो है, जो मोदी जी भी इसका लाभ ले लिए हैं, ये सारे नेहरू जी ने ही स्थापित किया। जो हमारे इसरो रॉकेट गगनयान चंद्रयान सब गए हैं, किसने स्थापित किया? नेहरू जी ने। आप आई आई टीज़ देख लीजिए, जो हमारे देश के सारे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट शुरू कर रहे हैं, किसने साबित किया? नेहरू जी ने। हमारे जो अगर दुनिया में भारतीय मैनेजर मैनेजर्स का बहुत अच्छा रेपुटेशन है, बहुत बड़े-बड़े इंटरनेशनल कंपनीज को चला रहे हैं, आई आई एम्स कौन साबित किया? नेहरू जी ने। तो नेहरू जी जो इतने स्थापन हमारे देश में लेके आए हैं, पहली बात यह है कि मोदी जी ज़रा सा ग्रेटिट्यूड दिखाना चाहिए कि इतना अच्छा काम किया हमारे देश के लिए। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण उनका संभावना जो था ये है हमारी लोकतंत्रता, क्योंकि अगर एक कोई भी हमारे लोकतंत्रता को खराब कर सकता था वो नेहरू जी था, क्योंकि प्र-, पहला प्रधानमंत्री था। गांधी जी का, अ, देहांत एक साल के अंदर हो गया, छः, छः महीने के अंदर हो गया मैं स्वतंत्रता के बाद, दो साल के बाद पंडित, अ, सरदार पटेल भी गए, तो कोई नहीं था, अ, नेहरू जी को, अ, एक, एक चैलेंज देने के लिए। नेहरू जी अपनी मर्जी कर सकते थे, लेकिन कभी नहीं किया। वो चाहता था कि हमारी लोकतंत्रता को अच्छी तरह स्थापित करें। वही था जो पार्लियामेंट में हर बार जाते थे, लोगों को, अपनी पार्टी के लोगों भी उनको क्रिटिसाइज करने का इजाज़त देते थे। विपक्ष के लोग बहुत कम आंकड़े थे, लेकिन फिर भी वो भी जो सब कहा, जो भी पूछा, उसको जवाब देने के लिए नेहरू जी और उनके कैबिनेट मंत्रियों को वहाँ बिठा दिया। नेहरू जी चाहते थे कि ये सारे स्थापन जो नए हैं हमारे देश में, ये स्थापना बढ़ते जाए और अच्छी तरह हमारे देश में एस्टेब्लिश हो जाए। आ, मेरे ख्याल में जो मोद-, नेहरू जी ने किया, डेमोक्रेसी की एस्टेब्लिशमेंट, हमारे देश में उस वक्त गरीब के आंकड़े नब्बे प्रतिशत था, तो उस हाल में सोशल जस्टिस, सोशलिज्म के नाम पे जो काम किया वो बड़ी ज़रूरी थी गरीबी को फेस करने के लिए। अब, आ, विदेश में, अंतर्राष्ट्रीय में, क्षेत्र में हमें बहुत ज़्यादा टेंशन्स थे। कोल्ड वॉर शुरू हो रहा था, सोवियत यूनियन और अमेरिका दोनों दुनिया को न्यूक्लियर बॉम्ब से डिस्ट्रॉय कर सकता। नेहरू जी नॉन अलाइनमेंट स्थापित किया। और नेहरू जी का सेक्युलरिज्म जो है, पार्टीशन के समय हमारे देश में जब इतने सारे नफरत में देश डूबे हुए थे, उनका इतना बड़ा मन था कि वो सोचा कि भारत के भविष्य के लिए सारे समुदाय एक साथ रहना चाहिए। हम कभी भी नफरत के बुनियाद में देश कभी आ, अच्छा नहीं बन सकते हैं और प्रगति नहीं हो जाएगी। तो ये चार जो स्तंभ है नेहरूवियन फिलोसफी का, जो democracy, secularism, socialism, non alignment, ये मेरे ख्याल में भारत को बहुत अच्छा मदद दिया कई कई साल के लिए। अब टाइम भी बदल गया है, साठ साल हो गया है, कुछ परिवर्तन तो होने नेचुरल है। अगर प्रधान अगर नेहरू जी जीते आज तो शायद कुछ चीज़ें वो भी बदल लेते हैं, लेकिन जो उसने किया उसके बारे में बुरा बोलना मेरे ख्याल में एक प्रधानमंत्री का ठीक नहीं है, ये उचित नहीं है।
और आप डेमोक्रेसी की बात करते हैं कि डेमोक्रेसी असल में अगर रूट्स लगाए हैं तो जवाहरलाल नेहरू ने लगाए हैं, तो वो जड़ें इतनी मजबूत हैं, फिर आज कांग्रेस को ऐसा क्यों लग रहा है कि अगर बीजेपी की 400 पार होगी तो ये संविधान बदल देंगे, जिस तरीके के ये सारा कैंपेन हुआ है? अगर लोकतंत्र की जड़ें इतनी मजबूत है तो आपको क्यों लगता है कि संविधान बदलने में बीजेपी कामयाब हो जाएगी?
क्योंकि वो लोग दिखाई हैं कि जड़ें मजबूत होने से भी ऊपर से वो लोग हमारे संविधान का स्पिरिट को बर्बाद कर सकते हैं। इमरजेंसी नहीं है, लेकिन इमरजेंसी के जैसे चल रहा है हमारा देश। सरकार आराम से उनके ही एजेंसीज को इस्तेमाल करके लोगों के ऊपर दबाव कर रहे हैं। आपने देखा CBI, ED, IT, economic offences wing, revenue intelligence, ये सारे जाके जो भी सरकार के खिलाफ कहते हैं, बोलते हैं या विपक्ष को मदद देते हैं, और जो भी विपक्षी लोग हैं उनके खिलाफ बहुत बहुत बुरे एक्शन ले जा रहे हैं। तो ये पहली बात है कि ये ठीक नहीं, ये कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आप लोग माध्यम में अच्छी तरह जानते हैं, मैं क्यों बताऊं आपको कि क्या-क्या होता है जब आप लोग कुछ लिखते हैं या, या चैनल पे दिखाते हैं जो सरकार को पसंद नहीं है, जल्दी एक कॉल आते हैं आपके ओनर्स को, एडिटर्स के लिए भी नहीं, बोलते हैं कि अगर आपको कल आईटी टैक्स रेट नहीं चाहिए तो इसको ज़रा बंद कर दो। मैं देखा हूं कि कड़ी बहुत बहुत बड़े मेन स्ट्रीम मीडिया में एक आर्टिकल छपाते हैं एक दिन और अगले दिन उनके वेबसाइट से गायब होता है। क्यों? क्लियरली किसी का दबाव आया हो। तो ये सब हमारे देश के की असली आज़ादी नहीं है। आज़ादी का मन लोकतंत्रता के अंदर है कि हम जो भी हम पसंद करते हैं हम बोल सकेंगे और लोग इसके लिए कुछ आरोप नहीं कर सकेंगे क्योंकि हमारा लोकतांत्रिक हक है। ये भी ये लोग बर्बाद किया। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब डेमोक्रेसी के इस किस्म का डिस्टॉर्शन कर सकें, जो हमारे असली स्पिरिट जो है लोकतंत्र का, इसको आप बिल्कुल बर्बाद कर रहे हैं, तो 400 क्यों चाहते हैं आप? अभी तक 100 बार अमेंडमेंट हो चुकी है हमारे हमारे संविधान का, लेकिन सारे पार्टी कुल मिला के सहमत होके ही ये सब हुआ है। 400 आपके लिए यही ज़रूरी है कि आप संविधान को बदलना चाहते हो किसी और के सहमत के बिना, तो इसका मतलब तो काफ़ी खतरनाक है हमारे देश के लोकतंत्र के लिए। क्या बदलना चाहते हैं हमें पता नहीं। तो इसलिए हम कहते हैं कि ये है हमारे संविधान को सुरक्षित रखने के लिए, हमारे लोकतंत्रता को हम हमें प्रिजर्व करने के लिए और हमारे लोगों का हक गारंटी करने के लिए ये बदलाव बड़ी ज़रूरी है।
थरूर साहब, कैंपेन बड़ा श्रिल रहा है इस इलेक्शन में। बीजेपी कांग्रेस पे इल्ज़ाम लगाती रही है संविधान बदल देंगे, कांग्रेस जो है कांग्रेस जो है बीजेपी पे संविधान बदलने के इल्ज़ाम लगाती रही, बीजेपी जो है कांग्रेस पे इल्ज़ाम लगाती रही कि संपत्ति छीन के देने। लोग बड़े कंफ्यूज रहे हैं। हालांकि अभी एक फेज का चुनाव है, सच कौन बोल रहा है? संविधान बदल देंगे, वो कह रहे हैं संविधान तो बदला ही नहीं जा सकता है। कांग्रेस कह रही है संपत्ति कैसे छीन के दे देंगे, वो तो दे नहीं सकते हैं।
देखिए, सिंपल टेस्ट है लोगों को जो कंफ्यूज है वो देखें कि कौन ज़्यादा सच बोले हैं और कौन ज़्यादा झूठ। कौन है जो वादा दे दिए हैं 10 साल से, 2 करोड़ रोजगार, किसानों की आय डबल करेंगे, हमारे देश में पेट्रोल डीजल का दाम कम हो जाएगा, ये सारे वादा कौन दिए हैं और यथार्थ क्या हुआ? और ये प्रश्न पूछेंगे तो उनको जवाब आसानी से मिल जाएगा कि एक ही पार्टी है हमारे देश में जो झूठ में बिल्कुल फंसे हैं, क्योंकि 10 साल से झूठी बोले हैं जनता को। तो बेहतर है कि उनको ज़रा हटा के कांग्रेस पार्टी को ले आए, जो वादा पिछले बार जब हमने 2004 में सरकार बनाई, जो भी हमने वादा दिए सारे पूरे किए। Right to information, right to education, अपना मनरेगा, आ, अपना लैंड सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी, सब कुछ कौन किया? यूपीए सरकार नहीं किया। तो इसलिए हमें वोट दे दीजिए, बस यही मेरा मांग है।
लास्टली शशि थरूर जी क्या फिगर देंगे इलेक्शंस में? 400 पार होगा या?
फिगर फिगर नहीं देना चाहता यार, फिगर नहीं जाए वो तो चार जून, चार जून को आपका फिगर चलेंगे, अब तक तो उसके पहले नहीं। मेजोरिटी हमारी होगी।
तो शशि थरूर दावा कर रहे हैं कि मेजोरिटी जो है इंडिया गठबंधन की होगी। हालांकि अंतिम दौर का मतदान जो है अभी बाकी है और 4 जून को नतीजे आएंगे और इस अंतिम चरण के चुनाव में जो है अब पार्टियों ने जो है पूरी ताकत जो है वो झोंक दी है। कैमरा पर्सन अमित शर्मा के साथ सचिन कुमार, ABP news, चंडीगढ़।